नमस्ते, आप सभी का स्वागत है आज के इस सायंकालीन संस्करण में। और आज हम बात करने जा रहे हैं भारत के उस विपक्ष की जो बारात का दिन तय है, बारात पहुंचनी है। लोकसभा इलेक्शन में हमारा सारा का सारा जो बाराती हैं यानी इलेक्शन कमीशन वाले, वो भी तैयार हैं, दिन भी तय है शादी का, लेकिन दूल्हा जो है वो उनको नहीं मिल रहा है। हमारे साथ है ओंकार जी, omkar chaudhary जी और manish thakur जी। तो मैं ओंकार जी से आरंभ करता हूँ कि साहब, ये दूल्हे की जो तलाश है ये कहाँ तक पहुँची है?
सबसे पहले तो संजय जी नमस्कार, आपके सभी दर्शकों को भी मेरा नमस्कार और manish thakur जी आपको भी नमस्कार।
नमस्कार सर।
<clears throat> देखिए, ये तो यक्ष प्रश्न है, इसका उत्तर मिलना कोई इतना आसान तो है नहीं। आ, उनको ही नहीं मिल रहा है जो विपक्ष में बैठे हुए हैं, उनको खुद में ही कॉन्फिडेंस नहीं है कि मुझे कोई स्वीकार करेगा कि नहीं करेगा चेहरे के तौर पर। और ऐसे ऐसे चेहरे हैं विपक्ष की तरफ से जिनकी अपनी कॉन्स्टिट्यूएंसी उस पर भी प्रश्न चिन्ह है। Kejriwal की बात करें तो दिल्ली में 2014 में शून्य सीट, 2019 में शून्य सीट, 2014 में पंजाब में चार सीटें, 2019 में एक सीट, और वो भी जब उपचुनाव हुआ तो चली गई। यानी लोकसभा में इनकी एक भी सीट नहीं है। लेकिन मनीष सिसोदिया हों, संजय सिंह हों, इनके राघव चड्ढा हों या आतिशी हों, वो अरविंद Kejriwal में बहुत सारी संभावनाएं देख रहे हैं कि अगर कोई चेहरा है इस देश में विपक्ष की तरफ से जो नरेंद्र मोदी को टक्कर दे सकता है तो वो अरविंद Kejriwal ही है। यानी जिसका लोकसभा में एक भी इस समय रिप्रेजेंटेटिव नहीं है, उनको वो बहुत सीरियस कैंडिडेट मान रहे हैं। Nitish बाबू, जिनको अभी हाल में फिर से सुविचार आया कि भारतीय जनता पार्टी के साथ आगे चलना सही नहीं है और वो फिर से लालू जी के साथ चले गए। उनको जब 2014 में वो भारतीय जनता पार्टी से अलग होकर के लड़े थे, दो सीटें आई थी 40 में से। 2019 में जब भारतीय जनता पार्टी के साथ आ गए तो उनकी सीटें बढ़ गई, 16 हो गई। अब कौन सा ऐसा चमत्कार होने वाला है कि वो बिहार की 40 में से दो तिहाई सीटें जीत करके सीरियस प्राइम मिनिस्ट्रियल जो मटेरियल जिसको कहते हैं या दावेदार जिसको कहते हैं वो बन जाएंगे। अगर Mamata बनर्जी की बात करें तो Mamata बनर्जी ने ठीक है 2014 में बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया था, 30 से ज़्यादा सीटें ले गई थी, शायद 34 सीटें आई थी उनकी, लेकिन वो घट करके 2019 में रह गई थी 22 सीटें और भारतीय जनता पार्टी पहुंच गई थी 18 सीटों पर। Mamata बनर्जी कितनी सीटें जीत पाएंगी पश्चिम बंगाल से, और पश्चिम बंगाल के बाहर टीएमसी का क्या है? आम आदमी पार्टी का दिल्ली और पंजाब के बाहर क्या है? Nitish बाबू का बिहार के बाहर क्या है? ये सारे ऐसे चेहरे हैं जिनके बारे में एक सेंटेंस कहा जा सकता है कि ये अपने अपने घरों में शेर हूं ये साबित करने की कोशिश तो कर रहे हैं, लेकिन दूसरे लोग इनको शेर मानने को तैयार नहीं है। और KCR की अगर बात करें, वहां से 17 सीटें आती हैं तेलंगाना से। कितनी सीटें जीती थी भाई आपने पिछले लोकसभा चुनाव में, और क्या इस बार आप 17 की 17 जीतने का ख्वाब देख रहे हैं? और तेलंगाना के बाहर आपका है क्या? कहीं धनिया नहीं उग रहा, तो आप कैसे प्रधानमंत्री पद के चेहरे और उम्मीदवार बन सकते हैं? इसी तरीके से शरद बाबू को ले लीजिए, शरद पवार को पिछली बार केवल 4 सीटें आई थी, वो भी कांग्रेस के साथ मिलकर के लड़े थे तब आई थी, और कांग्रेस की केवल एक सीट आई थी। तो इस बार महाराष्ट्र में ऐसा कौन सा चमत्कार होने वाला है? इसलिए मैं कह रहा हूं संजय जी कि जितने भी ये चेहरे हैं, और Rahul गांधी के बारे में तो आखिर में मैं टिप्पणी करता कर ही देता हूं कि Rahul गांधी कांग्रेस को नहीं संभाल पा रहे हैं। आज भी गोवा में पूर्व मुख्यमंत्री समेत 8 कांग्रेस एमएलए भारतीय जनता पार्टी में सशरीर शामिल हो गए और ये कन्याकुमारी से कश्मीर तक की यात्रा कर रहे हैं। पर एक बात तो मैं विश्वास के साथ कह सकता हूं Rahul गांधी के बारे में, वो कांग्रेस के अध्यक्ष रहें ना रहें, वो सर्वमान्य नेता रहने वाले हैं और 2049 तक यानी अगले 27 साल तक भी कांग्रेस की तरफ से प्रधानमंत्री पद के दावेदार वही रहने वाले हैं जब तक उनकी उम्र 79 इयर्स की नहीं हो जाती। जी।
जी, तो Rahul गांधी के बारे में आपने अंत में टिप्पणी की, मैं सीधे मनीष जी के पास चलता हूँ। मनीष जी, Rahul गांधी जो यात्रा कर रहे हैं, भारत जोड़ो यात्रा, ये ये भाजपा के विरुद्ध कर रहे हैं कि ये जो प्रधानमंत्री पद के विपक्ष में जो दावेदार उभर रहे हैं उनके लिए कर रहे हैं?
बिल्कुल सर, सही बात आपने एक लाइन में कही और ओंकार सर ने तो पूरे आंकड़े के साथ सब कुछ फैक्ट रख दिया है। इंटरेस्टिंग ये है कि Rahul गांधी केरल से शुरू कर रहे हैं, कन्याकुमारी से निकल करके आए, केरल में जो ही एंट्री करा तो जो केरल की जो सरकार है, वहां जो सीपीएम की जो सरकार है, उसी ने आपत्ति दर्ज कर दी कि तुम ये भारत जोड़ो भाजपा के खिलाफ कर रहे हो, हमारे खिलाफ कर रहे हो। तो आपत्ति तो वहां से शुरू हो गई कि गुजरात से क्यों नहीं शुरू किया, हिमाचल से क्यों नहीं शुरू किया, तुम भाजपा शासित राज्यों से क्यों नहीं शुरू किया, तुम्हारा टाइमिंग गुजरात तुम जा नहीं रहे हो, मत उत्तर प्रदेश में तुम्हारा समय बहुत कम देर के लिए एंट्री है, पूरा ड्रामा दक्षिण में है। ये सवाल ही Rahul गांधी को हिला रहा है। और कितना भारत जोड़ो है वो आज गोवा, गोवा में दिखी गया कि पूरी आधी कांग्रेस जो है, पूरे एमएलए शामिल हो गए बीजेपी में। इंटरेस्टिंग ये है कि जब Rahul गांधी जेल जाने की इंतजार कर रहे हैं, जमानत अब रद्द होने वाली है, मां बेटे की पूछताछ चल रही है, तो ये ड्रामेबाजी माना जा रहा है कि Rahul गांधी की रीलॉन्चिंग है। पता नहीं कितनी बार उनकी लॉन्चिंग होगी भगवान जाने। लेकिन इंटरेस्टिंग चीज ये है कि ये भारत जोड़ो के माध्यम से कांग्रेस अपनी हैसियत से हट करके ये इन जो नए क्षेत्रीय छत्रप जो प्रधानमंत्री बनने की जो महत्वाकांक्षा पाले हुए हैं, पहले तो Mamata बनर्जी ने पाला, Mamata बनर्जी की हैसियत देखिए कि अब तो बिल्कुल गुम्मी लगा दी है Mamata बनर्जी, आरएसएस की प्रशंसक हो गई है। अभी सर दो दिन पहले परसों की बात है कि nitishkumar की फोटो के साथ जेडीयू ने एक तस्वीर साझा की थी, फिरोज जहांगीर गांधी, फिरोज जहांगीर गांधी की पुण्यतिथि मनाई थी। हमने आज तक नहीं देखा कि कांग्रेस पार्टी उनकी कभी पुण्यतिथि मनाती है, और मुझे ध्यान नहीं है कि कभी इससे पहले कभी जेडीयू ने कभी उनकी पुण्यतिथि मनाई। nitishkumar ने कभी, क्या nitishkumar के वो आइडियल हैं वो जहांगीर गांधी, फिरोज जहांगीर गांधी, या फिर क्या कभी वो समता पार्टी या जेडीयू के उम्मीदवार रहे? nitishkumar के लिए जब कहा जाता है कि इनके पेट में दांत है तो समझ में आता है कि Nitish ने चोट कहां मारी है कि तुम अपने दादा से तो जुड़ लो पहले। मुझे लगता है Nitish यही कह रहे थे कि भारत जोड़ो निकले हो और हर आदमी की पहचान सर गांव में पूछते हैं कौन हो, तो आप अपने पिता के बदले दादा का परिचय लोग देते हैं कि फला बाबू के पोता हैं। तो ये जो है ये अपने दादा से तो जुड़े नहीं है, आज तक किसी ने देखा नहीं कि कभी फिरोज गांधी की समाधि पर जाकर के एक पुष्प डाल करके आए, कभी चादर चढ़ा करके आए, वहां पर मोमबत्ती जला करके आए, जो भी जिसको भी मानते हैं। और ये कौन सा दत्तात्रेय से ये जुड़े हुए हैं, ये सवाल nitishkumar ने उठा दिया। सामान्य मामला नहीं है। nitishkumar ने भारत जोड़ो आंदोलन के बीच जो तस्वीर साझा की परसों, ये बहुत बड़ी चोट है उनके ऊपर।
और दूसरी तरफ सवाल उठने लगा है कि एक व्यक्ति जो शादीशुदा नहीं है, दस जनपद जो Prime Minister के निवास से भी छोटा नहीं है, उसमें माँ अकेली रहती है, विधवा माँ, ये अकेले रहते हैं भाई साहब तुगलक रोड में, तो ये कौन सा जोड़ रहा है कि जो माँ से जुड़ा हुआ नहीं है, जो दादा से जुड़ा हुआ नहीं, भारत जोड़ो निकले हुए और पूरी तरह से रोज ड्रामेटिक कंडीशन में, तो ये मजाक के अलावा कुछ भी नहीं बन रहा है ये। और अब जो काम मुझे लगता है कि कल जो एक राष्ट्र आरएसएस के जो गणवेश में उन्होंने जो आग लगाई है, वो मुझे साफ दिख रहा है कि जिस तरह से रावण ने हनुमान की पूंछ में आग लगाकर अपनी बर्बादी की थी, ये बर्बादी का मुझे लग रहा है कमोबेश उसी तरफ Rahul गांधी ले रही। भारत जोड़ो नहीं, ये साफ दिख रहा है कि इस कांग्रेस ने क्या कुछ जोड़ा है। इसीलिए सवाल बहुत अच्छा हेमंत बिस्वा शर्मा ने पूछा कि भारत तो जुड़ा हुआ है भाई, सरदार पटेल ने इस भारत को जोड़ दिया हुआ है, तुम्हारे परनाना ने जो जोड़ा भारत को अलग किया हुआ है, वहां से शुरू करो। तो अच्छा होता कि लाहौर से शुरू करते Rahul गांधी, तो समझ में आता कि कहां महत्व इनकी जो है, कम से कम इनके इनका इनकी इच्छा शक्ति क्या है और प्लानिंग क्या है। ये साफ नाटक समझ में आ रहा है कि अपने आप के बचाव के लिए ये एक तरह से रीलॉन्चिंग का प्रोग्राम है। बार बार रीलॉन्चिंग हो रहा है, एक बार और सही।
जी, अ, मैं वापस आता हूँ ओंकार जी। अ, आपने शरद पवार का नाम लिया, लेकिन शरद पवार ने तो अपने आप को आधिकारिक रूप से प्रधानमंत्री की दौड़ से अलग कर लिया है, तो <laughs> एक कैंडिडेट तो कम हुआ। अब बचते हैं पांच, जिसमें Rahul जी की अभी हमने चर्चा की, और Nitish जी, Mamata, Kejriwal और KCR, ये जो चार लोग बनते हैं। अब इसमें से हाइपर एक्टिव सबसे अधिक इस समय जो है वो एक तरफ Nitish है और दूसरी तरफ Kejriwal है। और Kejriwal और कहीं नहीं होकर इस समय गुजरात में बड़े एक्टिव हो रहे हैं। और आपको ध्यान होगा, हमने एक सर्वे किया था कुछ दिनों पहले, आप थे उसमें, तो गुजरात में तो Kejriwal को कुछ मिलने वाला है नहीं, कम से कम लोकसभा में। विधानसभा में कोई इक्की दुक्की कोई कांग्रेस की भूली भटकी कोई सीट उनको मिल जाए तो मिल जाए। तो लोकसभा में जैसा आपने गिनाया कि इस समय शून्य सीटें हैं उनकी, पंजाब में <laughs> खुद मुख्यमंत्री की सीट जो है वो उपचुनाव में हार गए। तो जो Kejriwal और Nitish में जो प्रतियोगिता चल रही है, जो प्रतिस्पर्धा चल रही है, इसको कैसे देखते हैं आप?
देखिए, अरविंद Kejriwal की जो सक्रियता है वो दूसरे कारणों से है। उनको भी तो पता है, वो कोई मूर्ख नहीं है, बहुत चतुर सुजान है इस मामले में। उनको ये पता है कि कुछ नहीं मिलने वाला है। थोड़ी बहुत संभावनाएं अगर कहीं हैं तो पंजाब है। पंजाब में उनको कुछ सीटें मिल सकती हैं। डिपेंड करेगा कि कांग्रेस का वहाँ कितना कमज़ोर प्रदर्शन रहता है और अकाली दल का कितना कमज़ोर रहता है। भारतीय जनता पार्टी को एक दो सीटें कहीं मिल जाएं तो मिल जाएं, इससे ज़्यादा संभावनाएं मैं पंजाब में देख नहीं रहा हूं अभी भी।
क्योंकि लोकसभा का चुनाव अलग तरीके से होता है, विधानसभा का अलग तरीके से होता है, नेतृत्व भी अलग होता है, मुद्दे भी अलग होते हैं। पर अरविंद Kejriwal इस समय भारी परेशानी में इसलिए हैं कि एक के बाद एक दो मामलों की तो सीबीआई जांच के आदेश लेफ्टिनेंट गवर्नर दे चुके हैं। एक ऑलरेडी नई शराब नीति जिसमें इनके डिप्टी फंस रहे हैं, बुरी तरीके से फंस रहे हैं, उसका स्टिंग भी सामने आ चुका है। और दूसरा जो लो फ्लोर बसें थी उनकी खरीद की जो शुरुआत की थी इन्होंने, और जिस तरीके से उनके मेंटेनेंस का टेंडर भी जिस कंपनी के जरिए खरीद रहे थे उसी को दे दिया, और वो भी बहुत गड़बड़ घोटाले के साथ दिया। ये सवाल तो खड़े हो रहे हैं ना कि जब आप कोई नया प्रोडक्ट खरीदते हैं, चाहे वो टेलीविज़न खरीदें, चाहे आईपैड खरीदें या लैपटॉप खरीदें, उसकी कुछ वारंटी गारंटी तो होती है ना, एक साल की, दो साल की, तीन साल की। लेकिन आप मेंटेनेंस डे वन से ही अगर शुरू कर दें तो उसमें बहुत बड़े सवाल खड़े हुए हैं। तो उसकी भी सीबीआई जांच की सिफारिश हो गई है। एजुकेशन डिपार्टमेंट में जो कमरे वगैरह बने हैं उनको जिस तरीके से टॉयलेट को भी कमरे दिखा दिया गया, और एक कमरे की अगर लागत आप 30 से 33 लाख रुपया दिखा रहे हैं, जिस तरह के आरोप बीजेपी के नेताओं के द्वारा लगाए जा रहे हैं, ये अगेन एक ऐसा मामला बनेगा जिसमें सीबीआई जांच हो सकती है। एक मंत्री इनके ऑलरेडी जेल में पड़े हुए हैं, दूसरे के सिर पर सीबीआई ईडी की तलवार लटकी हुई है। अरविंद Kejriwal को मैं चतुर सुजान इसलिए कह रहा हूं संजय जी, बहुत चालाकी से इन्होंने जब मंत्रिमंडल यानी मंत्रालय बांटे लोगों को, अपने साथियों को, तो खुद कोई मंत्रालय लिया नहीं। इसका मतलब ये है कि जो भी टेंडर छोड़े जाएंगे, जो भी फैसले होंगे, उन पर किसी फाइल पर अरविंद Kejriwal के साइन नहीं होंगे। और पिछले दिनों जो लेफ्टिनेंट गवर्नर ने इनको सैंतालीस फाइलें वापस लौटाई थी, वो ये कहकर के लौटाई थी कि आप इस सरकार के मुखिया हैं, मुख्यमंत्री हैं, मुझे चीफ सेक्रेटरी के सिग्नेचर या दूसरों के सिग्नेचर के साथ आपका सिग्नेचर भी चाहिए, आप सिग्नेचर करके भेजिए। तो ये बहुत चालाक हैं, इन्होंने कोई मंत्रालय इसलिए नहीं लिया कि आगे चल करके जो खेल होने हैं या करने हैं उसमें अगर फंसना है तो मंत्री फंसेगा, चीफ सेक्रेटरी फंसेगा, उस डिपार्टमेंट का जो प्रमुख सचिव है वो फंसेगा, जो सेक्रेटरी वगैरह हैं वो फंसेंगे, मैं बच जाऊंगा। लेकिन लगता नहीं है कि ये बच पाएंगे। अगर एक एक करके सारे मंत्रियों की गर्दन फंसनी है, जिसकी अब आशंका दिखाई देने लगी है साफ साफ तौर पर, तो इनमें से कोई एक मंत्री तो टूट जाएगा।
वो तो अरविंद Kejriwal का नाम लेगा, तो अरविंद Kejriwal कब तक बचेंगे? तो ये जितनी उछल कूद इस समय दिखाई दे रही है, चाहे हिमाचल में चाहे गुजरात में, अब तो हिमाचल भी छोड़ दिया इन्होंने एक तरीके से, अब तो केवल गुजरात पर फोकस कर रहे हैं। तो ये इनका जो अंदर का फ्रस्ट्रेशन है वो शो करता है। और जितने ये सीरियस हैं Prime Minister कैंडिडेचर को लेकर के, वो तो मैंने बताया कि इनकी संभावनाएं कितनी हैं। दस सीटें इनको लोकसभा में मिल जाएं तो मैं चमत्कार मानूंगा उसको, अगर पंजाब से इनको दस सीटें मिल जाएं। और दिल्ली में तो कोई भी सर्वे एक भी सीट अभी भी नहीं दे रहा है कि 2024 में भी दिल्ली में इनका कोई खाता खुल पाएगा। इसलिए Kejriwal भागदौड़ कर रहे हैं। दूसरे Nitish बाबू का आपने पूछा, तो nitishkumar तो इस समय अपने आप को लाइमलाइट में लाने की कोशिश कर रहे हैं। उनको बहुत सालों से गलतफहमी रही है कि मैं प्रधानमंत्री पद का दावेदार हो सकता हूं या मुझ में वो मतलब ताकत है, काबिलियत है, लेकिन शायद जो पैरों के नीचे से जमीन खिसकती जा रही है उसका एहसास है नहीं उनको। 2010 में 115 सीटें आई थी विधानसभा में, 2015 में ये घट करके इकहत्तर रह गई, 2020 में ये और घट करके 43 रह गई। और अगर भारतीय जनता पार्टी साथ ना हो तो लोकसभा चुनाव में क्या हाल हाल होता है इनका, 2014 उसका श्रेष्ठ उदाहरण है। तो ऐसे में nitishkumar को क्या गलतफहमी है, जिनका नाम अखिलेश यादव भी नहीं लेते कि वो भी प्रधानमंत्री के उम्मीदवार हो सकते हैं। और बड़े दिलचस्प कुछ वाकये हुए हैं पिछले दिनों, अगर हमने गौर फरमाया हो। जब शरद पवार ने राष्ट्रपति पद के उम्मीदवार चेहरे के लिए एक बैठक बुलाई थी तो उसमें KCR नहीं पहुंचे थे उपराष्ट्रपति के लिए, क्योंकि राष्ट्रपति के लिए तो Mamata बनर्जी ने बुलाई थी, तो Mamata बनर्जी की मीटिंग में KCR नहीं पहुंचे थे। जब उपराष्ट्रपति के लिए शरद पवार ने इनिशिएट किया तो Mamata बनर्जी नहीं पहुंची। इसी तरीके से सब एक दूसरे को अपना नेता स्वीकार करने को तैयार नहीं है। तो Nitish बाबू और अरविंद Kejriwal जो भी भागदौड़ कर रहे हैं, बस ये सुर्खियों में रहने के लिए तो ठीक है, लेकिन धरातल पर वस्तु स्थिति क्या है इसको शायद समझते हुए भी लोगों को भ्रम में बनाए रखने की एक कवायद भर है इनकी।
जी, और मनीष जी बताएं, Nitish जी की बात चली तो Nitish जी जो है पिछली बार सत्रह सीटें पा गए थे और उसके ऊपर मैंने भी उस समय टिप्पणी की थी और लोगों ने भी टिप्पणी की थी कि इनको किस हिसाब से सत्रह सीटें दे दी, और उनके पास उस समय कोई चारा भी नहीं था। लेकिन मुझे लगता है कि इस Nitish के साथ में पता नहीं क्यों भाजपा जो है वो सदैव रक्षात्मक मुद्रा में रही है, लेकिन तेजस्वी भी क्या इनके साथ में रक्षात्मक मुद्रा में रहने वाले हैं? क्योंकि उनका तो कोई स्टेक है नहीं दिल्ली में, वो इनको सत्रह सीटें दे देंगे क्या?
सर मुझे लगता है कि ये जो बात प्रधानमंत्री की चल रही है, इस पे चर्चा थोड़ा सा कर लें फिर Nitish पे जाएं। मुझे लगता है कि Rahul गांधी को छोड़ करके जितने भी ये दिखाई दे रहे हैं, जिसको मीडिया ने बनाया हुआ है, चाहे वो Kejriwal हो, nitishkumar हो, KCR हो, Mamata बनर्जी हो, ये सब चतुर खिलाड़ी हैं, लोमड़ी हैं।
हम्म।
और इन सब में किसी को भी ये भ्रम नहीं है कि मैं Prime Minister बनने जा रहा हूं। Rahul गांधी के अलावा सब समझदार हैं। सिर्फ Rahul को ही मुझे लगता है भ्रम है कि वो Prime Minister कैंडिडेट हो सकते हैं इस कंडीशन में भी। nitishkumar, जो आपने कहा कि तेजस्वी दे देंगे क्या, मैंने पीछे भी विश्लेषण किया कि मुझे ये लगता है कि nitishkumar को ये लगने लगा था कि अब बीजेपी उन्हें किसी भी समय में झटका देकर के बाहर कर देगी, क्योंकि nitishkumar को ये लगने लगा था कि जो एक नैतिक बल के साथ वो बिहार के सीएम बने हुए थे, अभी बत्तीस तैंतीस एमएलए लेकर के आप चीफ मिनिस्टर बने हुए हैं, उनको शर्म और लज्जा नहीं आ रही थी। एक बेहतर समय लगा कि सजा याफ्ता लालू यादव अभी जेल का चक्कर लगा रहे हैं, बेटा तेजस्वी, बेटी मीसा भारती और पत्नी राबड़ी देवी भी उनकी जाने वाली है जेल। तो ये भय दिखा करके कि यदि तुम्हें किसी भी ढंग से अब जब जिस तरह से सीबीआई जांच कर रही है, ईडी जांच हो रही है, इनकम टैक्स डिपार्टमेंट का अलग जांच चल रहा है, ऐसे में किसी भी समय में तेजस्वी यादव भी जेल जा सकते हैं। लेकिन यदि सरकार बिहार में होगी तो आरजेडी गुंडागर्दी बहुत बढ़िया सड़क पे कर सकती है। मुझे लगता है कि जो इफ्तार पार्टी में जो जिस दिन लालू प्रसाद यादव के पत्नी के घर, राबड़ी देवी के घर Nitish गए, उसी दिन ये धमका दिया, डरा दिया कि यदि सरकार तुम्हारी नहीं रही तो पूरा कुनबा जेल जाओगे। एक ही तरीका है कि जेल से बच सकते हो कि तुम्हारी सरकार रहेगी तो तुम्हारे कार्यकर्ता जो है उत्पात मचा सकते हैं। और इसका प्रमाण था कि कैसे जब अग्निवीर का मामला आया तो पूरे देश में सिर्फ बिहार जल रहा था और बिहार में nitishkumar की सरकार थी। ये साफ दिखा कि आरजेडी के गुंडों को nitishkumar की सरकार ने खुला छूट दे दिया। यदि सरकार यदि जब तक नहीं चाहेगी कई दिनों तक सड़कों पर उत्पात नहीं हो सकता। जिस तरह से अरबों की संपत्ति बिहार में जली, ऐसा नहीं है कि सिर्फ बिहार के अलावा देश के दूसरे हिस्से में अग्निवीर के लिए का विरोध नहीं था, लेकिन बिहार में ही सिर्फ क्यों ट्रेनें जली?
बिहार के अलावा क्यों नहीं ऐसा हुआ? ये इसलिए कि सरकार का सपोर्ट था और एक तरह से इंडिकेट कर दिया गया कि जब सरकार का सपोर्ट होता है तो कार्यकर्ता गुंडागर्दी कर सकते हैं। तो जिस दिन लाल राबड़ी देवी के घर पे सीबीआई के अधिकारी आएंगे तो बिहार में यदि सरकार अपनी रहेगी तो बच सकते हो। इसीलिए कि सरकार में यदि तुम एक लालच दिया गया कि इस विपक्ष में तुम कुछ नहीं कर सकते हो और Nitish को बचाव करना था। मुझे व्यक्तिगत रूप से लगता है कि Nitish कोई भ्रम नहीं पाले हुए हैं कि Prime Minister वो बन सकते हैं, ना ही केजरी को किसी भी ढंग का भ्रम है। Kejriwal जो ड्रामा गुजरात में कर रहे हैं, उन्हें सिर्फ ये लग रहा है कि वो विकल्प बन सकते हैं कांग्रेस पार्टी का, क्योंकि कांग्रेस खारिज हो रही है। इसीलिए केजरी की पॉलिटिक्स मुझे लगता है कि भारत में सबसे बेहतरीन ये हो रही है कि उन्होंने तुष्टिकरण के वोट को, जो भा-, भाजपा विरोधी जितनी भी पार्टी है देश में, वो सब तुष्टिकरण के वोट को एक तरह से कहीं ना कहीं लालच देती है। Kejriwal ने दिल्ली में, इस देश में पहला नेता Kejriwal थे जिसने जामा मस्जिद के इमाम को कह दिया कि हमें तुम्हारी, तुम्हारा सपोर्ट नहीं चाहिए। जबकि आपने देखा होगा कि ओंकार सर का तो लंबा अनुभव इस क्षेत्र पत्रकारिता का इस रूप में भी है कि कैसे लोग विश्वनाथ प्रताप सिंह से लेकर उसके पहले के दौर में भी लोग घुटने के बल होते थे जामा मस्जिद के इमाम के सामने में। केजरी पहला शख्स थे जिसने 2013 में कहा था कि मुझे तुम्हारा सपोर्ट नहीं चाहिए। Kejriwal दिल्ली में भी सपोर्ट नहीं मानते, हाँ एक अमानतुल्लाह खान को छुट्टा छोड़ रखा है, वैसे ही गुजरात में वो करेंगे, वैसे ही पंजाब में करेंगे। तो भ्रम मुझे लगता है Prime Minister के लिए किसी को नहीं है। Prime Minister के लिए यदि भ्रम किसी को है तो सिर्फ Rahul गांधी को है। लेकिन क्षेत्रीय छत्रपों के कारण भारत की जो खैराती मीडिया जिसे मैं कहता हूं, ये भारत के जो लुटियन दलाल हैं, उन सब की अपेक्षाएं, आप जितने बड़े-बड़े पत्रकारों को देख लीजिए लुटियन, जिनका पिछले 8 साल से जिनकी दुकानें बंद हो चुकी है, जिनको बेहतरीन क्वालिटी की शराब नहीं मिल रही है, विदेश यात्रा प्रधानमंत्री के विशेष विमान से नहीं कर पा रहे, वो संपादक जो अपने फ्रंट पेज पर लिख नहीं पा रहे हैं कि प्रधानमंत्री के विशेष विमान से, ये चिरकुटई का दौर चला गया। मुझे लगता है कि वो सब माहौल बना रहे हैं क्षेत्रीय छत्रपों को कि तुम प्रधानमंत्री बन जाओगे, कांग्रेस अगुवाई करेगी, अगुवाई तो कांग्रेस ही करेगी, लेकिन ये सपना Nitish कुमारों को दिखाया जा रहा है, Kejriwaloं को दिखाया जा रहा है, KCRों को दिखाया जा रहा है, लेकिन Mamata बनर्जी इस साजिश को समझ चुकी हुई है। इसलिए इस, ये लड़ाई कहाँ है, मुझे लगता है कि सिर्फ एक छलावा के अलावा कुछ भी नहीं है, और ये छलावा लुटियन दलाल ज्यादा बेहतर तरीके से कर रहे हैं और उसमें कहीं ना कहीं वो सफल हो रहे हैं।
जी, अब ये जो मुख्य पात्र दो हैं, Nitish और Kejriwal, उनको छोड़ के अब आते हैं हम थोड़ा Mamata दीदी के ऊपर। तो ओंकार जी, Mamata दीदी के क्या हाल चाल है?
देखिए, Mamata बनर्जी भयंकर तनाव के दौर से गुजर रही हैं। और मैं किस लिए कह रहा हूं ये बातें, अब जरा याद करिए, जब वो दिल्ली आई थी नीति आयोग की बैठक में भाग लेने के लिए और जब राष्ट्रपति से मिलना था, Prime Minister से भी मिली थी, किस कदर चुप्पी साधे हुए थी। चुप्पी इस मामले में कि जब जब भी वो दिल्ली आई हैं या बीच में मुंबई गई थी जब शरद पवार से, उद्धव ठाकरे से मिलने के लिए, उस समय भी कितनी वोकल थी। कलकत्ता में भी, दिल्ली में भी और मुंबई में भी मीडिया से बात की थी। यूपीए के अस्तित्व को लेकर के, कांग्रेस को लेकर के, Rahul गांधी को लेकर के उन्होंने बयानबाजी की थी। लेकिन इस बार जब वो दिल्ली प्रवास पर थी तो एकदम खामोश थी, कुछ खास बयान दिए नहीं, मीटिंग में शामिल हुई और वापस कलकत्ता लौट गई। क्यों हुआ ऐसा? वजह क्या है? क्योंकि इससे ठीक पहले उनके एक मंत्री के यहाँ जो छापा पड़ा था ईडी का, जिसमें करीब तिरपन करोड़ रुपए का कैश बरामद हुआ था, पाँच किलो ज्वेलरी बरामद हुई थी, असीमित संपत्तियाँ अलग-अलग जगहों पर बेनामी के तौर पर खरीदी गई थी, उनका पता लगा था, उनके दस्तावेज बरामद हुए थे। और फिर इनके एक और करीबी जो मवेशी तस्करी के मामले में अनुव्रत मंडल, वो गिरफ्तार हुए। उसके बाद Mamata बनर्जी को बहुत अच्छे तरीके से इस बात का एहसास हो गया कि चीजें बहुत तेजी से आगे बढ़ रही हैं। एक और बात, Calcutta high court, supreme court दो मई की हिंसा के बाद करीब करीब दो तीन महीने, बल्कि मैं कहूंगा कि चार महीने तक लगभग खामोश थी। लेकिन उसके बाद कलकत्ता हाई कोर्ट ने कम से कम सात से नौ मामलों में Mamata बनर्जी सरकार पर कोड़े फटकारे हैं, एक तरीके से कटघरे में खड़ा किया है सरकार को, जवाबदेही सुनिश्चित करने का पूरा पूरा बंदोबस्त कर दिया है। Mamata बनर्जी इस समय खौफजदा हैं, डरी हुई हैं। तीसरे, भारतीय जनता पार्टी दो मई की हिंसा के बाद बैकफुट पर दिखाई दे रही थी। नरेंद्र मोदी और अमित शाह जिस तरीके से रिएक्ट नहीं कर रहे थे, उसको लेकर के लोगों में अच्छी खासी नाराजगी देखने को मिल रही थी और ये बातें कही जाने लगी थी कि पश्चिम बंगाल में इसका भारतीय जनता पार्टी को बड़ा खामियाजा भुगतना पड़ सकता है। लेकिन इधर जो कल की घटना हुई है पश्चिम बंगाल में, भारतीय जनता पार्टी का जो आक्रामक रुख दिखाई दे रहा है, जिसमें पुलिस की तरफ से भी ज्यादतियों की खबरें आ रही हैं, भारतीय जनता पार्टी के वर्कर्स के बीच में जो लोग थे उनके द्वारा भी पुलिस की गाड़ी जलाई गई, हिंसा हुई है। ये सारी चीज़ें बताती हैं कि 2024 का चुनाव Mamata के लिए बिल्कुल आसान रहने वाला नहीं है। जो एक तरफा दिखाई दे रहा था वैसी सिचुएशन नहीं है। और ना भूले हम आखिर में कि अभिषेक बनर्जी, उनकी पत्नी रुजिरा और साली तीनों इस समय ईडी के रडार पर हैं और Mamata बनर्जी को कहीं ना कहीं लग रहा है कि कुछ अप्रिय हो सकता है आने वाले दिनों में। इसलिए वो जो सारी स्थितियां परिस्थितियां इस समय वेस्ट बंगाल में बनती हुई दिखाई दे रही हैं, उसमें खामोश रहना ज़्यादा बेहतर समझ रही है। बीच-बीच में एक दो बयान जरूर उनके आए हैं, लेकिन जो विपक्षी ध्रुवीकरण का पूरा एक इस समय पाखंड चल रहा है, मैं पाखंड ही कहूँगा इसको, उससे वो अपने आप को निरपेक्ष रखे हुए हैं। और उन्होंने बीच-बीच में ये बताया भी है कि कांग्रेस तो बिल्कुल स्वीकार नहीं, Rahul गांधी तो बिल्कुल ही स्वीकार नहीं। तो कुछ-कुछ मामलों में वो स्टैंड ले रही हैं। और जो मनीष जी ने बताया था कि 2002 की तरह आरएसएस की प्रशंसा करना, ये क्या शो करता है? जी।
जी, मैं दर्शकों से अनुरोध करूंगा कि वे प्रश्न पूछ सकते हैं और वह प्रश्न पूछने के लिए व्हाट्सएप का भी प्रयोग कर सकते हैं और सुपर चैट का भी प्रयोग कर सकते हैं। साथ में दर्शकों से यह भी अनुरोध है कि कृपया आप वीडियो को शेयर करें, आप उसे लाइक भी करें, चैनल को सब्सक्राइब करके और साथ में बेल आइकॉन भी आप दबा लें और हमें सपोर्ट करने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक्स पर जाकर कर सकते हैं। तो हम आगे चलते हैं। Mamata दीदी की बात करी तो Mamata दीदी, ऐसा लगता है मनीष जी कि अब उन्होंने दिल्ली का सपना छोड़ दिया है और बंगाल तक ही सीमित रहने का विचार कर लिया है।
बिल्कुल, Mamata बनर्जी को फायर ब्रांड कहा जाने लगा और कहा जाने लगा कि Mamata बनर्जी जितनी जिस ताकत के साथ मोदी पे हमला कर सकती हैं दूसरा नहीं कर सकता। और ये उम्मीद मोदी विरोधियों में Mamata बनर्जी ने बढ़ाई थी। और हाल ही में जो एक तरह से जो कुंद हुआ है Mamata बनर्जी की धार, जैसे कहते हैं ना कि तोते में जान बसी है, Mamata बनर्जी की पूरी जान उनके भतीजे में बसी हुई है। और भतीजा की जान लगता है साली में बसी हुई है। अब साली <laughs> बीबी से पहले जेल जाने वाली है और यहाँ तो बड़ा मजाक में लोग कहते हैं कि साली साली खुदाई एक तरफ, जोरू की भाई का भाई एक तरफ, तो, तो जोरू की बहन है तो तो ज्यादा प्रिय है। और पूरा मामला दिख रहा है कि पूरा जो पैसे का ट्रांजैक्शन है वो मेनका गंभीर के अकाउंट में है। और जिस तरह से कोलकाता हाईकोर्ट का आदेश था और पूरा मामला दिल्ली के लिए बुलाया गया था मेनका गंभीर को, जो अभिषेक इनकी साली हैं, मतलब Mamata बनर्जी के भतीजे की साली, ये निर्देश कोलकाता हाईकोर्ट से लिया गया कि दिल्ली में पूछताछ की जरूरत नहीं है, आप बंगाल में पूछताछ करिए। कमाल की बात यह है कि जब बंगाल में पूछताछ करने की बारी आई तो बिना जांच एजेंसी की जानकारी दी वो बैंकॉक भाग रही थी और उधर आ गई। इसका मतलब साफ है कि चोर के दाढ़ी में तिनका है। अभिषेक बनर्जी की जान जिस तोते में बसी हुई है उसकी गिरफ्तारी बहुत जल्दी होनी है। और जो ही उसकी गिरफ्तारी हुई कि तय, क्योंकि परसों पूछताछ भी हुई है उसके साथ, डेढ़ घंटा तो एयरपोर्ट पे पूछा, इमिग्रेशन डिपार्टमेंट ने धर लिया, तो इसका मतलब है कि Mamata बनर्जी जो एक सादगी, हवाई चप्पल और ये एक सूती साड़ी, एकदम सस्ती वाली सूती साड़ी का जो आवरण है, और जिस तरह मैं Kejriwal के लिए कहता हूं, Kejriwal को कोई समझाता नहीं है कि भाई तुम्हें चौप तुम्हें अड़तीस नंबर की शर्ट आती है, छियालीस नंबर की शर्ट क्यों पहनते हो? कोई ये नहीं बताता कि ये थोड़ा जो कम से कम बीबी भी तो ये बता सकती थी। ये जो ड्रामेबाजी भारतीय राजनीति में है, मुझे लगता है एक साथ ये खुल रहा है दिल्ली और कोलकाता में। ये लोग, वो लोग भ्रष्ट, जब जिनके ऊपर आरोप जो पता है, कांग्रेस के लिए अब खुद कुछ खोने के लिए नहीं, कांग्रेस को तो पता ही, जो देश जान चुका है कि ये भ्रष्टतम पार्टी है। ये जो आवरण Mamata बनर्जी ने ओढ़ा हुआ है सादगी का, ईमानदारी का, ये Kejriwal ने जो ओढ़ा हुआ है, ये सबके सब उतरने हैं। और इसीलिए चूंकि Kejriwal तो वो ड्रामा कर पाते हैं मीडिया को ऊपर लेकर के, कई बार ये भी समझ से परे होता है कि एक शहरनुमा राज्य का मुख्यमंत्री, उसका दिन भर उस टेलीविजन चैनल पे वो किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस के माध्यम से होते हैं। आप देखिए कि यूपी से लेकर के कन्याकुमारी तक किस राज्य के चीफ मिनिस्टर को आप दिन में, आप महीनों में एक बार भी प्रेस कॉन्फ्रेंस उसका देखते हैं Kejriwal को छोड़ के। Kejriwal हैं कौन? एक शहरनुमा, एक नगर निगम राज्य के मुख्यमंत्री की तरह। लेकिन ये चीजें दिख रहा है कि लेकिन इन सब चर्चों के बीच Mamata बनर्जी गायब क्यों है? दिल्ली के लुटियन मीडिया ने बार बार वो Mamata बनर्जी दिल्ली आती थी, ये गायब क्यों है? ये साफ दिखता है कि उन्हें पता चल गया है, उन्हें लगता है कि यहाँ जो फाइट है, अब ये लड़ाई जो बंगाल की है, वो जितना ज्यादा मजबूती के साथ यदि बीजेपी को हम अवसर दे दें कि बंगाल में आकर के तुम फाइट करो, ये मुझे लगता है कि दो दिन पहले जो बंगाल में जो बीजेपी का एग्रेशन दिखा है, जो गुस्सा, जो क्रोध दिखा है, वो साफ दिखता है कि लड़ाई को अब बंगाल ट्रांसफर किया जाए, क्योंकि बीजेपी को भी लग रहा है कि जो बिहार में सीटें कम होगी, Nitish और लालू के मिलन के साथ जो उनचालीस से सीट कम तो होनी ही होनी है, उसकी भरपाई बंगाल से होनी है। और इसके बावजूद Mamata की चुप्पी ये चौंकाने वाली बात है। तो Mamata को लग रहा है कि बहुत कुछ तबाही होनी है, ये प्रधानमंत्री बनने के सपने में उन्हें बहुत कुछ खोना है, और मुझे लगता है उसी को बैलेंस कर रही है Mamata बनर्जी।
हाँ, वो तो ठीक है, लेकिन ये जो अभी अतिशयोक्ति होगी ये मानना कि भारतीय जनता पार्टी बंगाल में 18 से अधिक सीटें नहीं, मुझे तो, हमने तो अभी एक एनालिसिस की थी और उसमें थे ओंकार जी, और उस समय तो चार सीटें संभवतः आ रही थी, क्योंकि जो हानि भारतीय जनता पार्टी ने अपनी कर ली है विधानसभा चुनाव के बाद अपने एक बिल में जाकर और कार्यकर्ताओं को छोड़कर, तो उसका नुकसान केवल एक आंदोलन से हो जाए ऐसा मुझे लगता नहीं है। खैर, ये तो हम लगातार करते रहेंगे, यदि इसका कोई इम्पैक्ट आएगा तो बाद में पता भी चल जाएगा, क्योंकि हमारी एनालिसिस कम से कम लोकसभा के मामले में बहुत ही एक्यूरेट रही है आज तक। अब बात करते हैं ओंकार जी से। हैदराबाद में 17 सितंबर को बड़ा मेला हो रहा है, मुझे लगता है कि उससे भी काफ़ी इम्पैक्ट पड़ने वाला है, आप क्या सोचते हैं?
देखिए, शायद मई 2018 में बेंगलुरु में भी जब कुमार स्वामी का शपथ ग्रहण था तो कौन-कौन से चेहरे वहाँ नहीं थे। Rahul गांधी, सोनिया गांधी, Mamata बनर्जी, Mamata बनर्जी, मायावती से लेकर के मरहूम अजीत सिंह और वामपंथी भी सारे नेता इकट्ठा हुए थे। और हैदराबाद में भी अगर इकट्ठा होंगे और सब ऊपर हाथ करके सरेंडर की मुद्रा में, मैं तो वो सरेंडर की मुद्रा कहता हूँ उसको, जो अभियुक्त जिस तरीके से हाथ ऊपर खड़े करके बाहर आता है हथियार डाल करके, तो जब इकट्ठा होकर के आप फोटो खिंचवाते हैं, इसका मतलब अपनी कमजोरी प्रदर्शित करते हैं कि कोई ऐसी शक्ति है जिसके खिलाफ आपको एकजुट होना पड़ रहा है। तो 17 सितंबर हो या 25 सितंबर, जो हरियाणा के हिसार के पास देवीलाल जयंती के मौके पर ये सब इकट्ठा करने की कवायद चल रही है ओम प्रकाश चौटाला के द्वारा, ये सब क्या शो करता है? बस इतना ही शो करता है कि एकजुट होने का एक भ्रम पैदा करके अपनी जो अनसिक्योरिटी है उसको प्रदर्शित करना। क्या इम्पैक्ट होता है इसका? कोई प्रभाव पड़ता है? ओम प्रकाश चौटाला की आज क्या हैसियत रह गई है हरियाणा में? 90 के सदन में केवल एक विधानसभा सीट ऐलनाबाद वाली उनके बेटे अभय चौटाला ने जीती थी पिछली बार।
लोकसभा की एक भी सीट उनके पास नहीं है। इसी तरीके से अगर अलग-अलग नेताओं का हम पूरा पतरा खोल करके बैठ जाएं तो सबका पता लग जाएगा कि इनके पल्ले में है क्या, और इनमें से आधे से अधिक की तो राजनीतिक जमीन लगभग खिसक चुकी है। <clears throat> 2019 से पहले का एक वाकया याद करिए। चंद्रबाबू नायडू हर मौका तलाश करते थे दिल्ली आने का और Rahul गांधी को अलग-अलग कलर की शॉल ओढ़ा करके फोटो अपॉर्चुनिटी अवेल करने का। क्या हुआ था 2019 में विधानसभा चुनाव में बुरी तरह से परास्त हुए। लोकसभा चुनाव में भी उनकी सीटें घट करके एकदम नीचे आ गई। उसके बाद से चंद्रबाबू नायडू का कोई नाम लेवा पानी देवा कहीं दिखाई देता है? जो विपक्ष की ये कवायद चल रही है, एकजुटता का जो पूरा एक प्रहसन चल रहा है, उसमें कहीं चंद्रबाबू की कोई तनिक सी भी भूमिका दिखाई देती है? कोई पूछता है क्या आज उनको? इसी तरीके से अलग-अलग स्टेट में जो भी इस समय नेता सक्रिय हैं, मैं ये नहीं कह रहा हूं कि उनको सक्रिय नहीं होना चाहिए, मैं हमेशा कहता रहा हूं कि एक डेमोक्रेटिक जो कंट्री है, जो सिस्टम है, उसमें मजबूत विपक्ष होना बहुत जरूरी है। लेकिन विपक्ष मजबूत होने के साथ-साथ अगर जवाबदेह और जिम्मेदार भी हो, अगर थोड़ा सा अनुशासित भी हो, अगर वो सही में विपक्ष की भूमिका भी निभाए, आप पार्लियामेंट चलने नहीं देंगे, वहां हंगामा करेंगे पंद्रह पंद्रह दिन, बीस बीस दिन।
अब ओंकार जी, मैं 17 सितंबर को जो हैदराबाद में मुक्ति आंदोलन वर्सेस एकता दिवस जो होने जा रहा है, मैंने उसका आपको थोड़ा सा पूछा था, क्योंकि वहाँ पर भाजपा जो है एक तेलंगाना हैदराबाद मुक्ति आंदोलन मनाने जा रही है और उसी दिन जो है ये ओवैसी और हमारे KCR जी जो हैं ये मिल के वहाँ पर एकता दिवस मनाने जा रहे हैं उसके काउंटर में। तो मैं ये आपसे निवेदन कर रहा था कि इसका क्या इम्पैक्ट आएगा, वो थोड़ा इसका विश्लेषण
हाँ, तो वो वो आप आपने एक्चुअल में खुल करके नहीं बताया, इसलिए मैं उसमें भ्रम में रह गया।
<laughs> मैंने सोचा आपको पता होगा 17 सितंबर को क्या होने वाला है।
हाँ, नहीं, वो तो एक्चुअल में असदुद्दीन ओवैसी के जो बयान आए थे बीच में कि इसका नाम ये नहीं ये होना चाहिए, तो उससे भी उनकी इंटेंशन जाहिर होती है कि क्या है और भारतीय जनता पार्टी क्या उसमें मैसेज देना चाहती है, वो भी सर्वविदित है। तो इनका परफॉर्मेंस जैसा वहां रहा है और जो इनकी आपस में बॉन्डिंग रही है, आपके KCR की और असदुद्दीन ओवैसी की, और अलग-अलग अवसरों पर हम देखते भी रहे हैं। लेकिन हमें नहीं भूलना चाहिए कि हैदराबाद म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन के जब इलेक्शन हुए थे तो भारतीय जनता पार्टी को वहाँ किस तरीके का समर्थन मिला था। चार से बढ़कर के शायद वो चवालीस सीटों पर पहुँच गई थी और योगी को भी तब वहाँ बुलाया गया था। इसके अलावा तेलंगाना में भी, आंध्र प्रदेश में भारतीय जनता पार्टी को उतना स्पार्किंग देखने को नहीं मिल रहा है, लेकिन तेलंगाना में तो दिखाई दे रहा है, लोकसभा चुनाव में भी, विधानसभा चुनाव में भी। और KCR की जो घबराहट है या असदुद्दीन ओवैसी की, उनके कुनबे की जो असुरक्षा की भावना हमें दिखाई देती है, उसके पीछे भी मेन कारण यही है।
जी मनीष जी, आपका क्या विचार है?
देखिए, मुझे लगता है कि वहां पर बीजेपी के लिए खोने को बहुत कुछ नहीं, कुछ भी नहीं है, और ओवैसी के लिए वहां जीने और मरने का मामला है। और यदि इसमें सरकार सफल हो गई, जो चीजें बनाया जा रहा है कि वो भाग्यनगर बनाना है, ये पूरी तरह से ओवैसी के वजूद से जुड़ा हुआ मामला है। और दक्षिण में बीजेपी अपने आप को कैसे स्ट्रांग करे, उसे लगता है कि ये सबसे महत्वपूर्ण मुद्दा अभी हैदराबाद को लेकर के है, ताकि आंध्रा और जो तेलंगाना है, इन दोनों क्षेत्रों में ये एक बड़ा बीजेपी के को मोटिवेट करने वाला एक, एक, एक आंदोलन बन करके आएगा। और ये चीजें यदि बीजेपी वहां एंट्री कर गई तो ये जो ओवैसी का जो ड्रामेटिक राजनीति हर जगह होती है, ये कूद करके कभी बिहार, कभी उत्तर प्रदेश, अभी तो गुजरात में भी उन्हें करना है, ये जो हर जगह अपने आप को बनाते हैं, इन्हें लगता है कि हम हर जगह स्थापित हैं। और ये अपने आप को तो अब ये भी कह रहे हैं कि हमें लोग कहते हैं वोट कटुआ, हम, हम बीजेपी के सपोर्टर हैं, तो तर्क Nitish कुमार के लिए अलग अलग ढंग से देने लगते हैं कि ये लोग जो बीजेपी के साथ रहे वो हमें, हमें इस रूप में पेश करते हैं कि हम बीजेपी के एजेंट के रूप में हैं। लेकिन एजेंट बनने का बाद ओवैसी यदि वहां अपनी उनकी जमीन हिलती है और ऐसा कुछ हो जाता है तो ये ओवैसी के वजूद का सवाल हो जाएगा, उनकी राजनीतिक वजूद का सवाल हो जाएगा। और हैदराबाद को लेकर के या उस वहां पर, और यही इसी इसी वजूद को बचाने के लिए मुझे लगता है कि चाहे KCR हो चाहे ओवैसी हो, ये दूसरे ढंग से ड्रामेटिक खेल खेल रहे हैं कि ताकि चर्चा में वो बने। राजनीति में चर्चा में बना होना बहुत महत्वपूर्ण है। यदि भाजपा इस मुद्दे को लेकर के अब सत्रह तारीख को चर्च के आसपास चर्चा में रहेगी तो ये ये माहौल कहीं ना कहीं KCR और ओवैसी भी बनाएंगे। इसको ठीक इस रूप में देखिए कि जब Prime Minister पद की विपक्ष की एका की बात Nitish कुमार कर रहे हैं, तो क्या जरूरी था कि उसी समय करें जिस समय Rahul गांधी जो है निकले हुए थे भारत जोड़ने के अभियान में? क्या उसी समय जरूरी था कि Rahul गांधी के दादाजी का नाम जो है वो अखबारों में श्रद्धांजलि Nitish कुमार देने लगे? तो ये दरअसल चर्चा में ये आपस में संघर्ष की लड़ाई है, चर्चा में बने रहने का है, और इससे ज्यादा मुझे व्यक्तिगत रूप से कुछ समझ में नहीं आ रहा।
जी, तो अब आइए अब हम चलते हैं दर्शकों के प्रश्नों की ओर। एक बार पुनः सभी दर्शकों से अनुरोध है कि कृपया इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और हमें सपोर्ट भी करें। ईशान तिवारी, आरएसएस एक ऐसी फैक्ट्री है जो ज़मीन से जुड़े ज़मीनी राजनीति करने वाले नेता बनाती रहेगी। विपक्ष में ऐसा कोई संगठन नहीं है, वहाँ सिर्फ परिवारवाद है। आगे 20-25 साल मुझे बीजेपी का ही शासन दिख रहा है। आप लोगों की क्या राय है? ये इनकी टिप्पणी है, तो इससे आप सहमत या असहमत आप हो सकते हैं।
देखिए, विपक्ष की तरफ से और ख़ास तौर से Rahul गांधी के नेतृत्व वाली कांग्रेस की तरफ से जिस तरह की हरकत अभी दो दिन पहले हुई है, एक गणवेश में आग लगाते हुए एक ट्वीट किया गया 145 डेज टू गो, उससे क्या महसूस होता है? उनका फ्रस्ट्रेशन कि वो भले ही सेवा दल, यूथ कांग्रेस, एनएसयूआई इस तरह के संगठन बनाए हुए हों, महिला कांग्रेस, लेकिन उसका प्रतिफल क्या है? लेकिन आरएसएस जो अब से पहले यानी 2014 से पहले ये माना जाता था कि वो एक अम्ब्रेला की तरह है और भारतीय जनता पार्टी हो, एबीवीपी हो या दूसरे जो अनुषांगिक संगठन हैं वो सब उसकी छत्र छाया में काम करते हैं, ये सब उसकी राजनीतिक विंग है या दूसरे काम करने वाले हैं। लेकिन आज की तारीख में तो हालत ये है कि भारतीय जनता पार्टी वो आरएसएस के नेतृत्व पर भी कई बार भारी पड़ती हुई दिखाई देती है। तो आरएसएस जो जमीन पर काम करता है, बजाय उसका एक मूल्यांकन करने के, देखने के जाकर के कि वो एक्चुअल में कर क्या रहे हैं, आरएसएस के बारे में राजनीतिक कारणों से और राजनीतिक स्कोर करने के लिए, या कहना चाहिए कि जो मुस्लिम वोटर है उनके तुष्टिकरण के लिए, उनको यूनाइट रखने के लिए अपने लिए पक्ष में जिस जिस तरह की हरकतें पॉलिटिकल पार्टियां करती रहती हैं, और विशेषकर मैं अगर कांग्रेस की ही बात करूं, वो करती रहती है कि सावरकर को भी गाली दो और आरएसएस को भी हर तीसरे चौथे दिन कुछ ना कुछ इस तरह के उपहास उड़ाओ या मजाक करो या इस तरह की हरकतें करो जो की गई है। इससे नतीजा क्या निकलता है? अतीत में जिस तरह की बातें कही गई हैं, जिस तरह के अपमानजनक व्यवहार हुए हैं, टिप्पणियां की गई हैं, उसका नतीजा तो अब तक भुगत रही है कांग्रेस। और इसका हमेशा रिएक्शन बहुत स्ट्रांग होता है।
ये ऐसी हरकतें करके अगर इस खुशफहमी में हैं कि हमको इसका कुछ फ़ायदा मिलने वाला है, तो जो रिवर्स पोलराइजेशन होता है, ध्रुवीकरण होता है, प्रतिक्रिया होती है, वो उसका कई गुना हो जाती है कई बार। तो ये नहीं समझ पा रहे हैं अभी तक।
जी, अगला प्रश्न है Saurabh Kulkarni, astrologer Narasimha Rao prediction. देखिए, हम एस्ट्रोलॉजर्स के प्रेडिक्शन पे बात नहीं करते हैं, इसलिए आपने जो कहा है केवल उसको दोहरा देंगे, उस पर कोई टिप्पणी नहीं लेंगे। कि Mamata Banerjee government will fall before April 2023, Yogi ji will resign as CM and move to central, Modi ji will retire from PM post. ये आपका विचार है, नरसिम्हा राव जी का विचार है, हम इसके ऊपर <laughs> न तो टिप्पणी करेंगे न हम टिप्पणी का आग्रह करेंगे। No game play, don't you think demography is not in favour of BJP in West Bengal as 33% Muslim and 99.5% Muslim vote Didi, only 40-50% Hindu will vote to for BJP, uh, easy win for Mamata. तो भाई एज इलेक्शन एनालिस्ट मैं आपको ये कह सकता हूँ कि थर्टी फोर पॉइंट फाइव परसेंट असम में यदि भारतीय जनता पार्टी जीत सकती है 90-95% मुस्लिम वोट उनकी तरफ पड़ते हुए, तो डेमोग्राफी का प्रश्न नहीं है, प्रश्न वहाँ संगठन के सुदृढ़ होने का है और वहाँ पर जमीन पर खड़े होकर फाइट करने का है। ईशांत तिवारी जी, मुझे लगता है हाई कोर्ट में बीजेपी ने अपनी पैठ बना ली है। जिन राज्यों में बीजेपी नहीं है वहीं राज्यपाल और हाई कोर्ट मिलकर सरकार की बैंड बजा रहे हैं। ईडी और सीबीआई तो पीछे लगा ही सकते हैं, इस कारण से विपक्ष कुछ कर ही नहीं पा रहे हैं। मनीष जी।
जी।
<laughs>
<laughs> अब इन सब सवालों का जवाब देना बड़ा मुश्किल होता है सर।
अब, अब हाई कोर्ट को तो कैसे क्या कहा जा सकता है।
बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल।
<laughs> नेक्स्ट, किरण बालाजी धन्यवाद। Shiv Satya, Opposition parties are expert dividers. DMK languages, Nitish Yadav caste, KCR state, Didi religion, Rahul Yatra Path even splits India into two. Omkar ji.
<laughs> इनसे तो एक्चुअल में Rahul गांधी से तो पूछना चाहिए लोगों को कि जम्मू कश्मीर का एक बड़ा हिस्सा अगर पाकिस्तान के कब्जे में है तो वो किसकी वजह से है, किसकी नालायकी की वजह से है। अगर भारत का विभाजन हुआ था, जिस पर sanjay dixit जी की भी एक पुस्तक है, वो किनके कर्मों या कुकर्मों की वजह से हुआ था।
और अगर चीन के कब्जे में एक बड़ा भूभाग अभी भी है तो वो किसके समय में हुआ था? अगर भारत के कई टुकड़े हुए हैं, मतलब इस मायने में कि एक पाकिस्तान, बाल्टिस्तान, गिलगिट बाल्टिस्तान, एक बड़ा हिस्सा पीओजे के चाइना के कब्जे में और नीचे फिर बांग्लादेश के रूप में, ये किन की वजह से हुआ है, किन के कर्मों की वजह से हुआ है? तो ये नाटक नौटंकी है भारत जोड़ो। और किस तरह का भारत जोड़ो इस समय चल रहा है ये तो आप देख ही रहे हो। एक विवादित फादर से मिलते हैं जो इन्हीं के मुंह पर बैठ करके ऐसी बातें कहते हैं जिससे पार्टी को किनारा करना पड़ता है, अगले दिन उसका खंडन करना पड़ता है कि हम सहमत नहीं हैं। नेकर में आग लगा करके ट्विटर पर डालते हैं, यानी ये जोड़ने की बात केवल ड्रामा है। ये चाहते हैं कि हिंसा हो, प्रतिक्रिया हो और चीजें टूटें। तो भैया कितना और तोड़ोगे, सवाल तो इनसे पूछे जाने चाहिए।
जी हाँ, वो जॉर्ज पुनैया के तो लोगों ने मेरे को पॉर्न वीडियो भेज दिए हैं जो इस समय तमिलनाडु में भी चल रहे हैं, काफ़ी सोशल मीडिया पे बताया जाता है। तो वो तो एक बहुत ही कलाकार व्यक्ति है। तो Rahul गांधी की जो बेसिक आईक्यू है वो आप सब जानते हैं, तो उसके अनुसार यदि वो जॉर्ज पुनैया से मिलके उनसे बातचीत कर लेते तो वही वाली बात है कि Rahul गांधी के लिए तो कुछ करने की आवश्यकता ही नहीं है। आज एक व्हाट्सएप पे चल रहा था, मैंने भी ट्वीट पे साझा किया है, वो अब मैं उसको दोहराऊं या ना दोहराऊं, उसको मैं क्षमा मांगते हुए कांग्रेसियों से दोहरा ही देता हूँ। तो लिखा है कि पुराने समय में राजा लोग जो थे वो अश्वमेध यज्ञ करने के लिए, राज्यों को जीतने के लिए घोड़े छोड़ा करते थे, लेकिन कांग्रेस ने गधा छोड़ दिया।
<laughs>
जी, अगला प्रश्न। Harshad Malve, heard BJP is going with left in West Bengal, what's going on? मैंने तो नहीं सुना, आप लोगों ने सुना?
नहीं नहीं, इसकी कोई संभावना भी नहीं है।
इसकी कोई संभावना ही नहीं।
जी, तो मैंने भी नहीं सुना, हमारे दोनों पैनलिस्ट ने भी नहीं सुना, तो मुझे लगता नहीं कि इसमें कोई तथ्य है विशेष। मुकेश भीमसरिया जी पूछ रहे हैं, मजबूत विपक्ष के रूप में किस पार्टी की ज्यादा संभावना है? आप दोनों लोग <laughs> एक एक करके अपना मत बता सकते हैं।
देखिए, मुझे लगता है कि विपक्ष के रूप में कांग्रेस के अलावा दूसरा कोई है नहीं, और जितनी पार्टियां हैं सबके सब अपने अपने राज्य में सीमित हैं। इतना बड़ा देश है, इसमें सिर्फ हवा हो रहा, हवाई की कोई देवेगौड़ा बन जाएगा, कोई इंद्र कुमार गुजराल बन जाएगा, अलग बात है, लेकिन विपक्ष तो सिर्फ और सिर्फ कांग्रेस है। इस सच को स्वीकार करना पड़ेगा।
जी।
देखिए, जहां तक मेरा व्यक्तिगत मत है, मैं हमेशा इस बात को कहता रहा हूं कि इस देश में और किसी भी लोकतांत्रिक देश में एक मजबूत विपक्ष होना ही चाहिए, जो चेक एंड बैलेंस रखे पार्लियामेंट के बाहर भी, पार्लियामेंट के भीतर भी। और वो वो संभावनाएं अभी भी कांग्रेस में ही है, कहीं और नहीं है। पर कांग्रेस को इसके लिए बहुत बड़े काम करने पड़ेंगे, वो कर नहीं सकती है, क्योंकि Rahul गांधी ने तय कर लिया है कि ना मैं करूंगा ना किसी को करने दूंगा। जैसे नरेंद्र मोदी कहते थे कि ना खाऊंगा ना खाने दूंगा, इसी तरह Rahul गांधी ने तय कर लिया कि ना खुद करूंगा ना किसी को करने दूंगा। तो कांग्रेस भी एक जिम्मेदार विपक्ष और मजबूत विपक्ष के तौर पर इस्टेब्लिश हो पाएगी फिर से, लगता नहीं है। अब तो इसके सीनियर नेता ही कहने लगे हैं कि ये मूर्छित अवस्था में है और हम संजीवनी की तलाश में निकले हैं कन्याकुमारी से लेकर के कश्मीर तक।
पता नहीं राजस्थान आते आते क्या होगा, यहाँ तो आपस में जूते चल रहे हैं। और अगर गहलोत जी चले गए, अध्यक्ष बन गए, तो पता नहीं क्या होने वाला है, क्योंकि वो आने भी नहीं देंगे सचिन पायलट को आसानी से। तो अब बहुत इंटरेस्टिंग चीज़ें होंगी अगले 140 दिन में। 45 जब बोला था तो उसको 2-3 दिन तो हो गए, तो वो जो भी बचा है 142-43 दिन में। आर अग्रवाल जी पूछ रहे हैं, can Ankur Sharma ji of Ekjut Jammu can be an option? मैं अंकुर जी को अच्छी तरह से जानता हूँ, बहुत ही ब्राइट और बहुत ही सुलझे हुए विचारों वाले और प्रखर वक्ता, चिंतक सब हैं उनमें, लेकिन जब तक टेस्ट नहीं हो जाए पॉलिटिकल ग्राउंड पे, तब तक कुछ कहना थोड़ा सा कठिन होगा। इसी के साथ हमारे प्रश्न समाप्त होते हैं, यहीं पर हम विराम देंगे इस सेशन को। आप सभी दर्शकों का बहुत बहुत धन्यवाद। ओंकार जी को बहुत बहुत धन्यवाद, मनीष जी आपको भी बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।
नमस्कार।
वंदे मातरम।
वंदे मातरम।